दोस्तो वेलकम बैक माई यूटूब चैनल दोस्तो सौधी अरब की लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रही है मेरे साथ वीडियो को दोस्तो बिल्कुल इसकिप मत करिएगा पूरी देखेगा आपको आसान भासा में आसान तरीके से पूरी अपडेट बताते हैंगे तो चल दोस्तो बढ़ते हैं अपनी पहली अपडेट की तरफ दोस्तो सौधी में पहली बार 30 से कम संक्रमन दर्ज किये गए मामलों में कमी के बार सरकार ने दी डिरेक प्रवेश की अनुमती सौधी स्वास्त मंत्राले ने कोरोना अपडेट देते हुए बताया कि गुरुवार को कोरोना वाइरस के 28 नय मामले दर्ज किये गए 38 मरीश ठीक हुए और एक मरीश की मृत्य हुई सौधी में अब बहुत ही कम संक्रमन दर्ज किये जा रहे हैं पहली बार सौधी में 30 से कम संक्रमन दर्ज किये गए हैं इधर सौधी ने भारत समेत कई देशों के यातरियों को डिरेक्ट प्रवेश की अनुमती दे दी हैं कामगार इस फैसले से काफी खोस हैं वहीं दोस्तों बताते चले अपनी दूसरी अपडेट की तरफ दोस्तों सौधी जी ए सीए ने भारत यातरा को लेकर जारी किया सैकुलर डिरेक्ट फ्लेट को प्रवेश को लेकर दिये सौधी जर्नल अथर्टी आफ सिविल एवियेशन गाका ने बताया कि इस बाबात में सभी एरलाइन्स को सेकुलर जारी कर दिया गया है सौधी ने भारत समेट इंडोनेसिया पाकिस्तान ब्राजिल वेतनाम और इजिप्ट को डिरेक्ट प्रवेश की अनुमती दे दी है औ अभी को नियमों का पालन की अपील की गई है करने को कहा गया है उलंगन करने करने पर उसके सक्त खिलाफ कारवाई हो की जाएगी वहीं दोस्तों तिसरी खबर आपको अपडेट बताते चलें जो की भारत से है दोस्तों भारत ने की घोशना की है कि रेगलर अंतरराष्टी उडानों का संचालन 15 दिसंबर से सुरू कर दिया जाएगा हाला कि 14 देशों को इन नियमों से बाहर रखा गया है जिसमें यूके फ्रांस जर्मनी इत्यादी हैं बताते चले कि यह फैसला क्रोना वाइरस को मद्दे नजर रखते हुए लिया गया है प्रेस ट्रस्ट आफ इंडिया ने इस बात की जानकारी दी है फिलाल भारत यात्रा नियमों को टाइट कर दिया गया है क्योंकि एक बहुत ही खतरनाक वेरियंट सामने आया है ऐसे में लोगों की सुरक्षा के लिए नियमों को टाइट करना अवश्यक है दोस्तों वीडियो देखने के लिए बह